अच्छा जी आप बताईए आपके पास पर्मानुबम है वाली जो थे हमारे अबबा वो पर्मानुबम छोड़ के बनाते थे नहीं खाते थे अबे साले तब इससे बोलिए अबबा हमारे पर्मानुबम बनाते थे अच्छा बनाते थे अबे साले तमीच से माँ किजिए उससे पीछे खंडाले के पीछे जो था एक रिसर्च इंटर उसमें बनाते थे पर्मानुबम बना रहे थे रिसर्च लैब में ऊट बनाते थे अबे सालें तमीच से बोलिए माफ कर ना उससे में इदरोदर निकल जाता हूं जाइसी बात है ऐसी बात नहीं है रिसर्च लैब जब होगा तो उसमें बम ही अच्छा आखिर इसका मकसद क्या है आपके नीचे लगाने का तमीज से बोलिये तो आपके जेगा उससे में दोटर निकल जाता हूं ऐसी बात नहीं है जाहिज सी बात है हमारे अबबा जो थे वो बिस्खोपण दिमाग के थे तो वो दर असल इधर उदर की बात करते रहते थे और हमारे देश में जो जनता है उनको बोल दिया गया था कि आपको जिसको रहना है इसको रहे जिसको ना रहना है रहे आखे जनता अगे फिकर नहीं है फिकर है तबी तो बोर्णे हैं जिसको रहना है रहें जिसको रजाना है जाए अगर जो रहेंगे वो भी फूट जाएंगे अगर जादा हुआ तो आपका मू और जमी दोनों आपके मू से रूबरू करा देंगे अगर्मा गरम मलाई मार के मूड आपका गरम रहता है लेकिन चाय आपका म्याज ठंडा कर देंगे आपके अबबा के तरह यूरेनियर मिला दिया गया है चाय में माफ कीजेगा आपकी तरह चाय भी ददर हो गया पर माफ कीजेगा जनाब मुझे यह स्टूडियो फर्जी लग रहा है और जिस तरह से आपके नौकर आया यहां वो भी फर्जी लगा है जिस तरह से आपका यह चाय जो गायब हुआ है या मानुज जैसे आते आते मेरे ही खिलापने से उड़ गया हो एक दिन ऐसा नहों कहीं आप बैठे रहें और आपके हम नीचे लगा दें और आप पूचें और ब्रही बात उनकी तो उनका तो एक सब्द में और आप बगारत इंसान चस्मा उतारते हैं तो लगता है नंगी आख है आपकी फर्जी पूरुस पेकार पूरुस नल्ला पूरुस एक दिन आपको कैमरामेन पास आईए धन्यवाद तो आप इनकी अंग्रेजी से तो परिचित हैं ही जिनको समझ में हमें बता हैं जिनको नहीं समझ में हूँ आगे बढ़ा हैं धन्यवाद